Hello friends, welcome to AssetBuilder YouTube channel. Financial statement made easy series का ये सातवां वीडियो है। अभी तक हमने balance sheet, income statement, cash flow statement and different type of ratio analysis देखा। तो आज हम रेशियो एनालिसिस में आगे बढ़ते हैं। आज हम बात करने वाले हैं VALUATION RATIO की। कंपनी का वैल्यूएशन निकालने के लिए different type of method use होती है, लेकिन उसमें सबसे बेसिक रेशियो है P ratio, PB ratio and PS ratio. वैसे तो ये तीनों रेशियो को कैलकुलेट करना बड़ा ही आसान है और इजीली आपको मिल जाता है, लेकिन इस वीडियो के अंदर हम P ratio and PB ratio को एक डिफरेंट एंगल से देखेंगे और साथ में कुछ EXAMPLE से समझेंगे कि PE RATIO और PB RATIO का इंटरप्रिटेशन कैसे करना है। तो एंड तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहे। VALUATION RATIO हम दो चीज़ की मदद से निकाल सकते हैं। पहला है कंपनी का वर्थ और दूसरा है कंपनी का करंट मार्केट प्राइस। अब कोई भी कंपनी हमारे लिए कितना वर्थ है वो देखने के लिए हमें सबसे पहले देखना होगा कि कंपनी कितना कमा रही है, मतलब कि कंपनी का नेट प्रॉफिट कितना आ रहा है। दूसरा है कि कंपनी के पास एसेट्स कितनी है और तीसरा है कि कंपनी का जो सेल्स है वो हर साल कितना बढ़ रहा है। तो ये तीनों से पता चलेगा कि कंपनी कितनी वर्थ है और उसके सामने हमें मार्केट में जो प्राइस पे करना पड़ रहा है वो हो गया कंपनी का करंट मार्केट प्राइस। तो कंपनी का VALUATION RATIO निकालने के लिए सबसे पहला है PE RATIO. PE RATIO का मतलब है PRICE TO EARN RATIO, मतलब कि कंपनी अगर एक रुपया कमा के दे रही है तो उसके सामने हमें कितना प्राइस पे करना पड़ेगा। तो इसके हिसाब से कंपनी का पी जितना कम रहेगा कंपनी उतनी हमारे लिए सस्ती है। PE RATIO का फॉर्मूला है share price divided by EPS. Share price मतलब करंट शेयर प्राइस जो है वो, और ईपीएस का मतलब है अर्निंग पर शेयर, मतलब कि कंपनी पर शेयर कितना कमा रही है। तो ये फॉर्मूला को आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, market cap divided by net profit. अगर PE RATIO को हम डिफरेंट एंगल से देखें तो मान लीजिए कि अगर आपने कोई बैंक में 10% के हिसाब से एफडी करवाया है तो वहाँ पे आप एक रुपया कमाने के लिए 10 रुपया पे कर रहे हैं। सिमिलरली कंपनी के अंदर भी जो प्रॉफिट होता है वो शेयर होल्डर का होता है, तो यहाँ पे जितना PE RATIO है उतना आप इन्वेस्ट कर रहे हैं एक रुपया प्रॉफिट कमाने के लिए। इसको आप इस तरह से भी देख सकते हैं कि मान लीजिए कि किसी कंपनी का पी 50 का है, मतलब कि आपने आज 50 रुपये इन्वेस्ट कर दिए, उसके सामने आपको एक एक रुपये का प्रॉफिट हर साल मिलता रहेगा। तो वैसे तो अगर देखने जाए तो आपका जो पेबैक पीरियड है वो 50 साल का हो गया, लेकिन रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता, क्योंकि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो हर साल बढ़ता रहता है। तो मान लीजिए कि किसी कंपनी का नेट प्रॉफिट इस साल में 100 करोड़ है और अगले साल में उसका सेल्स ग्रोथ बढ़ गया और उसका प्रॉफिट 200 करोड़ का हो गया, तो आपका जो पी 50 का है वो कम होके 25 का हो जाएगा। तो इसीलिए कुछ कंपनी का पी बहुत ही ज़्यादा होता है। तो जब भी हम कंपनी का पी कंसीडर करें तो उसके साथ-साथ हमें कंपनी का ग्रोथ भी कंसीडर करना चाहिए और कैलकुलेट करना चाहिए कि कंपनी का ग्रोथ कितने परसेंटेज।
तो अगर हम यहाँ पे हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी की बात करें तो इसका पी है 71 का, लेकिन उसके सामने अगर कंपनी का हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखें तो हमें पता चलेगा कि कंपनी का प्रॉफिट हर साल बढ़ रहा है। और सामने आप यहाँ पे देखिए कि इसका सेल्स जो है वो हर साल बढ़ रहा है। तो हमारे लिए यहाँ पे सेल्स रेशियो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो हम आगे कवर करेंगे। तो यहाँ पे पी रेशियो के साथ कंपनी का ग्रोथ भी इंपॉर्टेंट है। अगर हम हिंदुस्तान यूनिलीवर की एक पीयर कंपनी देखें कोलगेट पाल्मोलिव, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो पी है वो 44 है। अगर हम कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में चले जाते हैं तो यहाँ पे पता चलेगा कि कंपनी का जो सेल्स है वो लगातार ग्रो हो रहा था, लेकिन पिछले तीन चार साल से ये जो ग्रोथ है वो लगभग अटक सा गया है। तो सेल्स के सामने इसका नेट प्रॉफिट भी लगभग स्टक हो गया है। तो इसीलिए यहाँ पे जो कंपनी का ग्रोथ है वो बहुत ही कम हो रहा है, इसीलिए उसके सामने इसका पी है वो भी धीरे धीरे डेविएट होकर लो हो गया। अगर हम हिंदुस्तान यूनिलीवर के बाकी पैरामीटर की बात करें तो उसका आर ओ सी, आर ओ ई बहुत ही ज़्यादा है। और साथ में ही हमने ऑपरेटिंग पैरामीटर में देखा था कि कंपनी का जो ऑपरेशनल एफिशिएंसी है वो बहुत ही अच्छा है और हिंदुस्तान यूनिलीवर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रांड है और कंपनी के प्रोडक्ट का डिमांड आने वाले दिनों में बना रहेगा। तो इसीलिए यहाँ पे कंपनी प्रीमियम वैल्यूएशन पे ट्रेड हो रही है। अगर हम बात करें कुछ पीएसयू कंपनी की तो उसका पी बहुत ही ज्यादा कम रहता है। जैसे गेल का EXAMPLE लेते हैं तो गेल का पी सिर्फ टेन रुपीज का ही है। तो इसका मतलब है कि कंपनी का ग्रोथ यहाँ पे बहुत ज्यादा नहीं हो रहा होगा या फिर कंपनी की जो ऑपरेशनल एफिशिएंसी है वो कहीं ना कहीं कम हो रही होगी। तो इसीलिए गेल जैसी पीएसयू कंपनी बहुत ही लो पी पे ट्रेड करती है। और दूसरा एक रीजन है कि आप यहाँ पे देखेंगे कि जो डिविडेंड यील्ड है वो 4.28% है, जो देखने में तो अच्छा लग रहा है, डिविडेंड यील्ड भी हमें अच्छी लग रही है, लेकिन यहाँ पे एक चीज ध्यान देने वाली है कि कंपनी लगातार डिविडेंड के जरिए बैलेंस शीट में से पैसे अपने शेयर होल्डर को दे रही है। अगर यही डिविडेंड वाले पैसे कंपनी डिस्ट्रीब्यूट ना करते हुए कंपनी के ग्रोथ में यूटिलाइज करती तो कंपनी अच्छी तरह से ग्रो कर सकती और साथ में इससे ज्यादा प्रॉफिट कमा के ला सकती थी। और साथ में ही PE RATIO दो चीज पे डिपेंड करता है कि कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है। फॉर EXAMPLE हिंदुस्तान यूनिलीवर का business model asset light model है, जबकि गेल का बिजनेस मॉडल कैपिटल इंटेंसिव है, मतलब कि यहाँ पे बहुत सारा कैपिटल इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है, इसीलिए यहाँ पे स्टॉक का पी थोड़ा सा कम है। अगर हम रिलायंस कंपनी का EXAMPLE देखें तो रिलायंस कंपनी भी 31 के PE पे ट्रेड कर रही है, क्योंकि रिलायंस कंपनी भी एक कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री है जहां पे बहुत सारा कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना जरूरी है। तो इस तरह से डिफरेंट कंपनी का PE RATIO डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो डिफरेंट कंपनी का कंपैरिजन करने के लिए हमें एक दूसरा रेशियो भी देखना चाहिए जिसका नाम है price to book ratio, जो हमें बुक वैल्यू से मिलता है। तो आगे हम देखते हैं PB ratio. Price to book ratio का फॉर्मूला है share price divided by book value. अब यहाँ पे जो बुक वैल्यू है उसका मतलब है कि कंपनी ने अपनी बुक में कंपनी के कितने एसेट्स दिखाए हैं। कि कंपनी मान लीजिए कि आज की डेट में लिक्विडेट हो जाती है, मतलब कि अपनी सारी एसेट्स बेच देती है और अपनी सारी लोन चुका देती है, तो उसके बाद जितने पैसे बच रहे हैं वो हो गया कंपनी का बुक वैल्यू। तो बुक वैल्यू का फॉर्मूला है कि total share holders equity divided by number of share.
तो यहाँ पे जो बुक वैल्यू है वो पर शेयर के हिसाब से निकलती है। अगर आप टोटल कंपनी का बुक वैल्यू देखेंगे तो वो अलग होगा, लेकिन हमें यहाँ पे कैलकुलेशन के लिए share price divided by book value per share लेना है। अगर हम फिर से रिलायंस इंडस्ट्री के केस में देखें तो यहाँ पे बुक वैल्यू है थाउजेंड, मतलब कंपनी अभी टू थाउजेंड पे ट्रेड कर रहे हैं लेकिन बुक वैल्यू थाउजेंड का है। कंपनी अगर आज की डेट में अपनी सारी एसेट्स को लिक्विडेट कर देती है तो हर शेयर होल्डर को थाउजेंड रुपीज मिलेंगे। इस हिसाब से अगर हम price to book वैल्यू निकालेंगे तो टू का बन के आएगा। सिमिलरली अगर हम हिंदुस्तान यूनिलीवर के केस में देखें तो यहाँ पे कंपनी का बुक वैल्यू ओनली दो सौ है और उसके सामने कंपनी का करंट मार्केट प्राइस 2000 के आसपास है। तो यहाँ पे कंपनी का जो price to book वैल्यू बन के आ रहा है वो बन के आ रहा है 12.2। क्योंकि हिंदुस्तान यूनिलीवर है उसके पास बहुत ही कम एसेट्स है, क्योंकि ये एसेट लाइट मॉडल पे काम करती है। तो कोई भी कंपनी का PE RATIO का इंटरप्रिटेशन करने से पहले हमें समझ लेना चाहिए कि ये जो PE RATIO है वो करंट ईयर के हिसाब से है, मतलब कि करंट चार क्वार्टर का जो रिजल्ट आया है वहां पे कंपनी ने जो प्रॉफिट अर्न किया है उसके हिसाब से है। लेकिन मार्केट हमेशा फ्यूचर डायरेक्शन में देखता है, मतलब कि कंपनी फ्यूचर में कितना ग्रो करेगी वो देखता है। अगर हम बोरो लिमिटेड के केस में देखें तो आप नीचे आ जाइए, यहाँ पे आपको ग्राफ मिलेगा, यहाँ पे आप PE RATIO पे क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे मैंने मैक्सिमम चार्ट ले लिया है। यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी का जो PE RATIO है वो लगभग 800 के आसपास था। तो काफी लोगों को ये 800 का पी बहुत ही ज्यादा लगेगा, लेकिन अगर हम आज की डेट में बात करें तो कंपनी का पी ओनली 61 है। मतलब यहाँ पे मार्केट ने पहले से ही डिसाइड कर लिया था कंपनी का जो नेक्स्ट क्वार्टर है वो बहुत ही अच्छा रहने वाला है और उस हिसाब से PE RATIO एडजस्ट हो जाता है। एक बार अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में देख ले तो कंपनी का जो पहले प्रॉफिट था वो ओनली 24 करोड़ का था, उसके बाद मार्च के अंदर 41 करोड़ का हो गया और मार्च 21 के अंदर 41 करोड़ का हो गया। अगर इसका हम क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो पता चलेगा कि यहाँ पे जो चार क्वार्टर है उसका रिजल्ट पॉजिटिव में है, लेकिन जब मार्च 2020 क्वार्टर का रिजल्ट नहीं आया था तब हमें ये चार क्वार्टर को कंसिडर करना था, तो इसीलिए यहाँ पे नेट प्रॉफिट कम बैठ रहा था। और उसके अगले क्वार्टर में अगर हम कंसिडर करते तो हमें ये चार क्वार्टर का ही रिजल्ट कंसिडर करना था। इस तरह से हमें एक स्पेसिफिक कंडीशन का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि यहाँ पे मार्च 2020 में कोरोना की इफेक्ट की वजह से यहाँ पे कंपनी के दो क्वार्टर खराब रहे हैं, जो एक टेम्पररी सिचुएशन है, लेकिन हमें लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी देखना चाहिए। और तीसरा इंपॉर्टेंट रेशियो है price to sales ratio, जिसका फॉर्मूला है share price divided by sales. तो यहाँ पे हमें ईयरली सेल्स को कंसिडर करना है। अब कुछ न्यू जनरेशन स्टार्टअप ऐसे है कि जो तीन चार साल तक लगातार लॉस में ऑपरेट होते रहते हैं। फॉर एग्जांपल फ्लिपकार्ट, जोमेटो, ये जो कंपनियां है उसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ कस्टमर एक्विजिशन पे रहता है। तो अगर ऐसी कंपनी के केस में हम PE RATIO निकालेंगे तो नेगेटिव आएगा और साथ में ये कंपनी की एसेट्स भी बहुत ही कम होती है। तो अगर ऐसी कंपनी का हम PB RATIO निकालेंगे तो वो भी बहुत ज़्यादा निकल के आएगा। तो उस केस में हमें काम लगता है price to sales ratio, मतलब कि कंपनी कितना सेल्स जनरेट करके ला रही है, जिससे हमें पता चल रहा है कि कंपनी अच्छी तरह से अपना कस्टमर को एक्वायर कर रही है। अगर कंपनी बहुत ही ज़्यादा कस्टमर को अच्छी तरह से एक्वायर कर रही होगी और एक मोनोपोली बना लेगी तो फ्यूचर में वो कंपनी कभी भी अपना प्रॉफिट मार्जिन बढ़ा के अच्छी तरह से प्रॉफिट में आ सकती है। तो इस तरह से PE ratio, PB ratio और PS ratio से हमें पता चलता है कि कंपनी का जो वर्थ है, मतलब कि कंपनी कितना कमा रही है, कितनी एसेट्स है और कितना सेल्स है, उसके सामने करंट मार्केट प्राइस क्या है उसका पता चलता है। लेकिन हम जब कंपनी का एक कॉमन कंपैरिजन करते हैं तब हम कोई कोर CONCLUSION पे नहीं आते कि कंपनी का एक्चुअल वैल्यूएशन कितना है। तो इसके लिए काफ़ी सारे फॉर्मूलाज है, for example Graham intrinsic value calculation, cash flow discounting method. तो ये सारी जो मेथड है उससे हमें कंपनी का वैल्यूएशन पता चलेगा कि जो हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी है उसका करंट मार्केट प्राइस उसके अर्निंग के हिसाब से, ग्रोथ के हिसाब से और अपने एसेट्स के हिसाब से इतना होना चाहिए। तो ये चीज़ को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, जहाँ पे हमें आपको ग्राहम कैलकुलेशन और डिस्काउंटेड कैश फ्लो मेथड से कैसे वैल्यूएशन कैलकुलेट करना है उसका भी फॉर्मूला दिखाऊंगा। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में ही दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का दिल से।